अब हम दो वर्ड डिस्कस कर लेते हैं। जो पहला वर्ड है वो है insurance, दूसरा है assurance. Assurance वर्ड और insurance वर्ड दोनों का अलग-अलग meaning है insurance पॉलिसीज के केस में। तो दोनों टॉपिक समझने से पहले मैं आपको एक बात फिर से याद दिला देता हूं। जब जब हम फायर insurance, थेफ्ट insurance या मरीन insurance करवाते हैं तो हमको पैसा केवल तभी मिलता है जब हमें लॉस होता है। लॉस नहीं हुआ तो कंपनी हमें एक रुपया भी कंपनसेट नहीं करती है। मान लीजिए मैंने अपने गोडाउन का insurance करवाया, फायर insurance, मुझे उम्मीद थी कि आग लग जाएगी, दो साल तक मेरे गोडाउन को आग नहीं लगी तो बीमा कंपनी मुझे एक भी रुपया वापस नहीं देने वाली है। जबकि insurance पॉलिसी अगर हम लाइफ की लेते हैं, हमको हर हालत में पैसा मिलता ही है वापस। अगर डेथ हो गई तो डेथ के टाइम पर फैमिली को मिल जाएगा या उत्तराधिकारी को पैसा वापस मिल जाएगा। अगर डेथ नहीं भी हुई तो पैसा किसको मिल जाएगा? पॉलिसी होल्डर को मिल जाएगा। मतलब इसमें पैसा वापस आने की हंड्रेड परसेंट गारंटी होती है। इवेंट हैपन होगा तब भी मिलेगा, इवेंट हैपन नहीं होगा तब भी पैसा मिलेगा। इसमें क्या है, इसमें इवेंट हैपन होना बहुत जरूरी होता है। तो डेफिनेटली जो insurance वर्ड है वो कहां पे यूज होता है? इंडेमनिटी पॉलिसीज के अंदर, मतलब फायर, थेफ्ट और मेरीन insurance के अंदर। मतलब company will pay the compensation to the insured only when there is a some loss. वहां पर लॉस का होना बहुत जरूरी है, एक इवेंट घटित होना, घटना का घटित होना बहुत जरूरी है। जबकि assurance वर्ड हम यूज करते हैं लाइफ insurance पॉलिसीज के अंदर। इसका मतलब होता है कि जो पॉलिसी होल्डर है उसको assurance दिया जाता है कि तुमको पैसा वापस मिलेगा। अगर तुम्हारी डेथ हो गई तो फैमिली को पैसा मिल जाएगा या तुम्हारे उत्तराधिकारी को पैसा मिल जाएगा। अगर तुम जीवित रह गए तो तुमको खुद ये कंपनी पैसा वापस दे देगी। मतलब दोनों वर्ड के अंदर फर्क क्या है, ये वाला वर्ड लाइफ insurance पॉलिसीज के केस में यूज होता है, जबकि ये वर्ड फायर, थेफ्ट और मेरीन insurance के केसेस में यूज होता है। तो डेफिनेटली हम देखें तो टॉपिक बहुत इजी है। ये लाइफ insurance पॉलिसीज को लेकर है, तो ये फायर, थेफ्ट और मेरीन insurance को लेकर है।